जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर हिंदी साहित्य की। तो वीडियो को पूरा अवश्य देखना है, ये अपना प्रैक्टिस सेट पर्व है, तो वीडियो को पूरा अवश्य देखें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी सबसे पहले आपके यहाँ तक पहुंचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना ये वीडियो। आज का अपने यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है, भेजे मन भावन के उद्धव के आवन की सुधि ब्रज गावन में पावन लगे पावन जबे लगी। तो जो है किस कृति की पंक्ति है ये आपके लिए बताना है। तो कौन सी कृति की ये पंक्ति है, सूरसागर, भ्रमर गीत या रस कलश या उद्धव शतक। आंसर बनता है, कमेंट में आंसर आप जरूर बताएं क्या होगा इसका सही आंसर। तो आपका यहाँ पर जो सही आंसर है आज का फर्स्ट क्वेश्चन है विकल्प नंबर आपका डी, उद्धव शतक आपका यहाँ पर सही आंसर है। उद्धव शतक आपका सही आंसर है, बिल्कुल सही। उद्धव शतक जिन्होंने विकल्प नंबर डी बताया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, क्या है अगला क्वेश्चन कि जादुई यथार्थवाद शब्द का पहला प्रयोग किसने किया। तो ये जो इसका इस शब्द का सबसे पहले प्रयोग किया है वह किसने किया, ये आपके लिए यहाँ पर बताना है। क्वेश्चन नंबर है अपने यहाँ पर दो, और दो का जो सही आंसर है वह क्या है, तो दो का यहाँ पर जो आपका राइट आंसर है वह विकल्प नंबर सी यानी कि फ्रेंच रोहे। फ्रेंच रोहे विकल्प नंबर सी आपका सही आंसर यहाँ पर है। विकल्प नंबर सी बिल्कुल सही राइट आंसर। अगला क्वेश्चन ये रहा, शंकर शेष द्वारा लिखित नाटक नहीं है। देखिए नहीं पूछा है आपसे, नहीं है तो कौन सा नहीं है ये आपके लिए बताना है। तो बताइए शंकर शेष द्वारा लिखित नाटक नहीं है, तो क्वेश्चन नंबर तीन का सही आंसर होगा क्या होगा, कोर्ट मार्शल। कोर्ट मार्शल यानी कि विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, नई कहानी आंदोलन चलाने वाले लेखक नहीं है। देखिए नहीं पूछा है आपसे, ध्यान रखना है। तो नई कहानी आंदोलन चलाने वाले लेखक नहीं है मोहन राकेश, राजेंद्र यादव, कमलेश्वर गंगा प्रसाद विमल। क्वेश्चन नंबर चार का सही आंसर बताना है और डी राइट आंसर है यानी कि गंगा प्रसाद विमल आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, तो देखिए पहला गिरमिटिया उपन्यास के लेखक हैं, तो इसके लेखक बताना है, इसके लेखक कौन है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है आपसे, क्वेश्चन नंबर पाँच, और पाँच का जो सही आंसर है आपका वह है विकल्प नंबर क्या होगा, पहला गिरमिटिया उपन्यास है और इसके जो लेखक हैं गिरिराज किशोर, आपका विकल्प नंबर बी राइट आंसर यहाँ पर है। प्रवासी के गीत किसकी रचना है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, नागार्जुन, रामविलास शर्मा, केदारनाथ अग्रवाल या नरेंद्र वर्मा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है और आपका यहाँ पर जो सही आंसर है क्वेश्चन नंबर छः का वह है आपका यहाँ पर राइट आंसर। क्या है राइट आंसर, तो छः का सही आंसर विकल्प नंबर डी यानी कि आपका नरेंद्र वर्मा राइट आंसर होगा।
अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, तुम मुझे प्रेम करो जैसे मछलियां लहरों से करती हैं, पंक्ति किसकी है? ये पंक्ति किसकी है ये आपके लिए बताना है। क्वेश्चन नंबर सात का सही आंसर, तुम मुझे प्रेम करो जैसे मछलियां लहरों से करती हैं, किसकी ये पंक्ति है? तो आपका सही आंसर होगा क्वेश्चन नंबर सात का विकल्प नंबर सी, यानी कि शमशेर बहादुर सिंह। शमशेर बहादुर सिंह जो हैं इनकी ये पंक्ति है, तो विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर पूछा है, अनंत विस्तार का अटूट मौन मुझे भयभीत करता है, किसकी पंक्ति है ये? क्वेश्चन नंबर आठ का सही आंसर बताना है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है, कुंवर नारायण, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना, धर्मवीर भारती, पंत। तो ये आपके चार विकल्प हैं, ये पंक्ति बताना है किसकी ये पंक्ति है। तो क्वेश्चन नंबर आठ का सही आंसर है कुंवर नारायण, विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, मवाली कहानी के रचनाकार कौन है? उदय प्रकाश, शेखर जोशी, मोहन राकेश, कमलेश्वर, ये चार विकल्प। क्वेश्चन नंबर नौ है, सभी लोग वीडियो को लाइक अवश्य कर लें, जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है एक बार वीडियो को लाइक अवश्य कर लें। और क्वेश्चन नंबर नौ का सही आंसर है मोहन राकेश, मवाली कहानी के रचनाकार हैं मोहन राकेश। अगला क्वेश्चन है, गुल की बन्नो कहानी किसकी है? गुल की बन्नो कहानी बताना है। क्वेश्चन नंबर दस में सही आंसर क्या होगा? उदय प्रकाश, धर्मवीर भारती, शेखर जोशी, मोहन राकेश। तो दस का सही आंसर आपका यहाँ पर होगा धर्मवीर भारती, यानी कि विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, प्रिया नीलकंठी निबंध किसका है? देखिए प्रिया नीलकंठी क्या है, ये निबंध है। क्या है? निबंध है, तो किसका है ये आपके लिए बताना है। कुबेरनाथ राय, रामचंद्र शुक्ल, बालकृष्ण भट्ट, हजारी प्रसाद द्विवेदी। कुबेरनाथ आपका विकल्प नंबर एक सही आंसर होगा। विकल्प नंबर एक जिन्होंने बताया उनका सही आंसर। बसंत आ गया है निबंध के निबंधकार कौन है? बसंत आ गया है क्या है ये? एक निबंध है और इसके निबंधकार कौन है? तो ये आपके लिए यहाँ पर बताना है। क्वेश्चन नंबर बारह में कौन है इसके निबंधकार? महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है क्वेश्चन नंबर बारह, और बारह का सही आंसर है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर सी राइट आंसर है हजारी प्रसाद द्विवेदी। अगला क्वेश्चन क्या है, देखिए केसक केसक वल्ली किस काव्य का पात्र है, ये आपके लिए बताना है। तो केसक बल्ली बली जो है किस काव्य के पात्र हैं, ये आपके लिए बताना है। तो आपका सही आंसर है क्वेश्चन नंबर तेरह का विकल्प नंबर डी राइट आंसर है। क्या है राइट आंसर? असाध्य वीणा। असाध्य वीणा आपका सही आंसर है। सची पात्र किस काव्य का है? सची पात्र किस काव्य का है? आत्महत्या के विरुद्ध या रसकलश, अंधा युग, विष्णुप्रिया। तो क्वेश्चन नंबर चौदह का सही आंसर है। क्या है राइट आंसर? चौदह का सही आंसर होगा विष्णुप्रिया। विष्णुप्रिया आपका विकल्प नंबर डी सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, मंदा किस उपन्यास का पात्र है? देखिए मंदा जो है ये उपन्यास का पात्र है, तो वह कौन सा उपन्यास है जिसके ये पात्र हैं मंदा? तो मैला आंचल, राग दरबारी या इदन मम या आबा। तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह का सही आंसर है आपका विकल्प नंबर सी आपका राइट आंसर है, बिल्कुल सही। जिन्होंने सी बताया उनका राइट आंसर है। बहुत बढ़िया, सभी लोग वीडियो को लाइक अवश्य करते जाएं, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें जिन्होंने अभी तक नहीं किया है। क्वेश्चन नंबर सोलह यहाँ पर पूछा गया है, रंगनाथ किस उपन्यास का पात्र है? रंगनाथ जो है ये किस उपन्यास के पात्र हैं, ये आपके लिए यहाँ पर बताना है। क्वेश्चन नंबर सोलह का सही आंसर। क्वेश्चन नंबर सोलह है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है और आपका सही आंसर है राग दरबारी, विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर यहाँ पर है। तुलसीदास किस आलोचक का ग्रंथ है? तुलसीदास ये जो है किस आलोचक का ग्रंथ है? माता प्रसाद गुप्त या रामविलास शर्मा या रामस्वरूप चतुर्वेदी, नगेंद्र। क्वेश्चन नंबर सत्रह का सही आंसर आपका जो यहाँ पर होगा, सत्रह का राइट आंसर होगा यहाँ पर आपका विकल्प नंबर क्या है एक, यानी कि माता प्रसाद गुप्त ये जो है आलोचक हैं और इनका ये ग्रंथ है तुलसीदास। अगला क्वेश्चन है क्या है, बदिउज्जमान का उपन्यास है, इनका उपन्यास बताना है नागफनी का देश, सूत्रधार, एक चूहे की मौत, दिल एक सादा कागज। ये आपके लिए बताना है। क्वेश्चन नंबर अठारह का सही आंसर क्या होगा? महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर अठारह, अठारह का सही आंसर है एक चूहे की मौत, यानी कि विकल्प नंबर आपका सी यहाँ पर सही आंसर है, एक चूहे की मौत। संजीव का उपन्यास है, कौन सा है? क्वेश्चन नंबर उन्नीस का सही आंसर बताना है, कौन सा इनका उपन्यास है? क्वेश्चन नंबर उन्नीस का राइट आंसर क्या होगा? समरसेस, सूत्रधार, नागफनी का देश, नदी के दीप। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है राइट आंसर है विकल्प नंबर आपका बी, यानी कि सूत्रधार आपका यहाँ पर सही आंसर है, सूत्रधार आपका सही आंसर है, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन है, गणेश शंकर विद्यार्थी किस पत्रिका के संपादक रहे हैं? देखिए कौन सी वह पत्रिका थी जिसके एक क्या रहे हैं, संपादक रहे हैं, कौन? गणेश शंकर विद्यार्थी। समालोचक प्रताप या मतवाला या कवि वचन सुधा। तो क्वेश्चन नंबर बीस का जो सही आंसर है आपका, बीस का राइट आंसर है विकल्प नंबर आपका बी, यानी कि प्रताप आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा है, कॉमरेड, कॉमरेड का कोट किसकी रचना है? तो राजेश जोशी, संजय या फणीश्वरनाथ रेणु, अमरकांत। क्वेश्चन नंबर 21 का राइट आंसर बताना है। 21 का राइट आंसर क्या होगा? यहाँ पर महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है। और कॉमरेड का कोट ये जो किसकी रचना है? तो संजय आप, संजय आपका राइट आंसर है, विकल्प नंबर आपका बी सही आंसर है, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, श्यामा स्वप्न के लेखक कौन है? क्वेश्चन नंबर 22 का राइट आंसर बताना है। ब्रजनंदन सहाय, गोपाल राम गहमरी, ठाकुर जगमोहन सिंह, श्रीनिवास दास। क्वेश्चन नंबर 22 का राइट आंसर यहाँ पर बताना है। तो श्यामा स्वप्न के लेखक कौन है? तो श्यामा स्वप्न के लेखक हैं ठाकुर जगमोहन सिंह, आपका यहाँ पर सही आंसर है। सा ध्वनि का उच्चारण स्थान यहाँ पर बताना है। ये जो सा ध्वनि है आपकी, इसका उच्चारण स्थान यहाँ पर कौन सा है बताइए।
तो दंत है या तालव्य है, ओष्ठा है या मूर्धन्य है, तो आपका सही आंसर है विकल्प नंबर एक यानी कि तालव्य आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, जादुई यथार्थवाद के प्रतिष्ठापक हैं, तो इसके प्रतिष्ठापक कौन है? तो क्वेश्चन नंबर 24 का राइट आंसर आपका जो यहाँ पर होगा वह है क्या है? बुइलो। बुइलो आपका यहाँ पर विकल्प number A D right answer यहाँ पर है। उत्तर संरचनावाद के मुख्य विचारक हैं, इसके मुख्य विचारक कौन है? क्वेश्चन नंबर आपका 25 है, 25 का सही आंसर बताइए। उत्तर संरचनावाद के मुख्य विचारक हैं, तो क्वेश्चन नंबर 25 का सही आंसर है क्या होगा राइट आंसर? तो आपका सही आंसर यहाँ पर है हाँ सस्यूर आपका यहाँ पर सही आंसर, विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है तो देख लेते हैं अपना अगला क्वेश्चन है, अर्ध कथानक किस भाषा की रचना है? राजस्थानी, ब्रज, अवधी, बुंदेली। तो क्वेश्चन नंबर 26 का सही आंसर होगा आपका यहाँ पर 26 का राइट आंसर बताना है। राइट आंसर है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर क्या है राइट आंसर? आपका सही आंसर है बी यानी कि ब्रज आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है देखिए, उज्ज्वल वरदान चेतना का सौंदर्य जिसे सब कहते हैं, तो ये जो है पंक्ति किस सर्ग से है? ये किस सर्ग से ये पंक्ति है ये आपके लिए बताना है। श्रद्धा, आशा, लज्जा, आनंद। क्वेश्चन नंबर 27 का सही आंसर है आपका विकल्प नंबर सी यानी कि लज्जा राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, कितना अनुभूतिपूर्ण था वह क्षण का आलिंगन, किस रचना का कथन है? कितना अनुभूतिपूर्ण था वह क्षण का आलिंगन, ये जो है किस रचना का कथन है? चंद्रगुप्त, स्कंदगुप्त, नीलदेवी, ध्रुव स्वामिनी। 28 का सही आंसर विकल्प नंबर डी ध्रुव स्वामिनी आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, आखिरी कलाम काव्य का प्रतिपाद्य विषय क्या है? तो इसका प्रतिपाद्य विषय बताना है। क्वेश्चन नंबर 29 में राइट आंसर क्या होगा आपका? तो 29 का सही आंसर बता दीजिए, इस्लाम दर्शन आपका सही आंसर है, विकल्प नंबर आपका सी राइट आंसर यहाँ पर है। व्योमकेश दरवेश के लेखक कौन है? महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है, व्योमकेश दरवेश। और क्वेश्चन नंबर 30 का जो सही आंसर है आपका यहाँ पर वह है राइट आंसर क्या है? यशपाल या रुद्र का सीए या विश्वनाथ त्रिपाठी, हजारी प्रसाद द्विवेदी सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 30 का विकल्प नंबर आपका यहाँ पर सी यानी कि विश्वनाथ त्रिपाठी आपका राइट आंसर है। किस कवि का समावेश चौथा सप्तक में किया गया है? शंभुनाथ सिंह, जगदीश गुप्त, सुमन राजे, नागार्जुन। क्वेश्चन नंबर 31 का राइट आंसर बताना है, किस कवि का समावेश चौथा सप्तक में किया गया है? तो आपका सही आंसर है इकतीस का विकल्प नंबर सी सुमन राजे। सुमन राजे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है क्या है?
तद्भव पत्रिका का प्रकाशन स्थान है। तो इसका प्रकाशन स्थान बताना है इस पत्रिका का कौन सा है? लखनऊ है, भोपाल है, कानपुर है, इलाहाबाद है। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू का सही आंसर आपका यहाँ पर जो होगा वह है विकल्प नंबर एक, यानी कि लखनऊ। लखनऊ जो कि क्या है, उत्तर प्रदेश की राजधानी। अगला क्वेश्चन है क्या है, विश्व भारती पत्रिका का संपादक है। तो विश्व भारती पत्रिका के संपादक हैं तो कौन है? Balkrishna Bhatt, Premchandra, Babu Harishchandra, Hazari Prasad Dwivedi. Question number thirty three, thirty three का राइट आंसर यहाँ पर बता दीजिए, महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है। हजारी प्रसाद द्विवेदी आपका सही आंसर यहाँ पर है। भावों की तीर्थ यात्रा के रचनाकार कौन है? भावों की तीर्थ यात्रा के जो रचनाकार हैं विष्णु प्रभाकर, शिवपूजन सहाय, महादेवी वर्मा, निर्मल वर्मा। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, चौंतीस का सही आंसर है कौन है? विष्णु प्रभाकर। विष्णु प्रभाकर आपका सही आंसर है। मैंने स्मृति के दीप जलाए किसकी रचना है? क्वेश्चन नंबर पैंतीस, मैंने स्मृति के दीप जलाए ये जो रचना है ये रचना किसकी है? महादेवी वर्मा या रामनाथ सुमन, धर्मवीर भारती, शिवपूजन सहाय। क्वेश्चन नंबर पैंतीस राइट आंसर विकल्प नंबर बी यानी कि रामनाथ सुमन आपका राइट आंसर है। वन तुलसी की गंध की रचनाकार हैं। वन तुलसी की गंध की रचनाकार फणीश्वरनाथ रेणु, हजारी प्रसाद द्विवेदी, विष्णु प्रभाकर, रामनाथ सुमन। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, चार विकल्प भी दिए गए हैं, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है आपका और विकल्प नंबर एक राइट आंसर है फणीश्वरनाथ रेणु आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, उत्तर योगी श्री अरविंद की रचना विधा है कौन सी है? यात्रा वृत्तांत है, आत्मकथा है, संस्मरण है, जीवनी है। तो सैंतीस का सही आंसर आपका जो होगा, सैंतीस का राइट आंसर होगा विकल्प नंबर आपका यहाँ पर डी यानी कि जीवनी। जीवनी राइट आंसर है। एक कंठ विस्पाई की विधा है, जीवनी है, गीति नाट्य है, संस्मरण है, रेखा चित्र है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये आपका, तो इसका जो सही आंसर है एक कंठ विस्पाई की विधा है, तो अड़तीस का सही आंसर आपका यहाँ पर जो होगा वह है गीति नाट्य यानी कि विकल्प नंबर आपका बी यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, प्रेमथ्यु गाथा किस कवि की लंबी कविता है? किस कवि की लंबी कविता है? क्वेश्चन नंबर उनतालीस का सही आंसर बताना है। केदारनाथ सिंह, अरुण कमल, धर्मवीर भारती या केदारनाथ अग्रवाल। क्वेश्चन नंबर उनतालीस का सही आंसर बताना है, तो धर्मवीर भारती आपका यहाँ पर सही आंसर है। शिवाजी का पत्र किस की लंबी कविता है? क्वेश्चन नंबर चालीस का सही आंसर बताना है। शिवाजी का पत्र, शिवाजी का पत्र किस की लंबी कविता है? तो आपका सही आंसर है चालीस का विकल्प नंबर आपका डी राइट आंसर है निराला। निराला आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन, आचरण की सभ्यता का यह देश ही निराला है, ये कथन किसका है? आचरण की सभ्यता का यह देश ही निराला है, ये जो कथन है शुक्ल जी का है, बालकृष्ण भट्ट जी का है, सरदार पूर्ण सिंह जी का है या प्रताप नारायण मिश्र जी का है। तो क्वेश्चन नंबर इकतालीस का सही आंसर बताना है।
तो सरदार पूर्ण सिंह का ये जो है क्या है, कथन है। अगला क्वेश्चन है, नाम सौंदर्य से कविता की आयु बढ़ती है। नाद, यहाँ पर नाद लिखा है, नाद सौंदर्य से कविता की आयु बढ़ती है किसने कहा है? महावीर प्रसाद द्विवेदी, रामविलास शर्मा, बालकृष्ण भट्ट, रामचंद्र शुक्ल। क्वेश्चन नंबर बयालीस का सही आंसर बताना है। तो बयालीस का सही आंसर आपका यहाँ पर डी राइट आंसर है, रामचंद्र शुक्ल आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है, देखिए अगला क्वेश्चन है, मुक्त करो नारी को मानव किस कवि की पंक्ति है? मुक्त करो नारी को मानव किस कवि की पंक्ति है? निराला, पंत प्रसाद, महादेवी वर्मा। तो आपका तैतालीस का जो सही आंसर है, तैतालीस का सही आंसर बताना है तो आपका सही आंसर यहाँ पर होगा विकल्प नंबर एक, यानी कि पंत जी की ये पंक्ति है। अगला क्वेश्चन है, जोई लाई रकत के ले किसकी पंक्ति है? जोरी, जोरी लाई रकत के ले किस कवि की पंक्ति है? तुलसी, मीरा, जायसी, कबीर। तो चवालीस का सही आंसर आपका जो यहाँ पर है वह है विकल्प नंबर सी, यानी कि जायसी आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। जायसी राइट आंसर है, बहुत बढ़िया राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, अभिगत गति कछु कहत न आबे किसकी पंक्ति है? अभिगत कछु अभिगत गति कछु कहत न आबे ये जो पंक्ति है कबीर की है, रहीम की है या रैदास या सूर सूरदास। तो यहाँ पर पैंतालीस का सही आंसर बताना है और डी राइट आंसर है सूर आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, क्वेश्चन नंबर आपका छियालीस यहाँ पर पूछा गया है, बरवैया नायिका भेद रचना किस भाषा में है? ये भाषा में बताना है, यानी कि कौन सी भाषा में ये रचना है आपके लिए बताना है। अवधी में, पिंगल में, भोजपुरी में, खड़ी बोली में। तो आपका छियालीस का जो सही आंसर है वह है छियालीस का विकल्प नंबर एक, यानी कि अवधी आपका सही आंसर है, बिल्कुल सही। अंगद का पाँव का लेखक कौन है? अंगद का पाँव धर्मवीर भारती, शरद जोशी, हरिशंकर परसाई, श्रीलाल शुक्ल। तो क्वेश्चन नंबर सैंतालीस का जो सही आंसर है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है, अंगद का पांव के लेखक कौन है? सैंतालीस का राइट आंसर है श्रीलाल शुक्ल आपका सही आंसर है। कौन सी महिला कथाकार हिंदी की नहीं है? देखिए कथाकार नहीं है तो कौन सी महिला हिंदी की कथाकार नहीं है? तो यहाँ पर चार विकल्प आपके लिए दिख रहे हैं, तो बताइए कौन नहीं है? महाश्वेता देवी। कौन नहीं है? महाश्वेता देवी, यानी कि विकल्प नंबर डी आपका यहाँ पर सही आंसर है। कालीचरण किस उपन्यास का पात्र है? कालीचरण महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है, जो कालीचरण है ये किस उपन्यास के पात्र नहीं है? सॉरी पात्र हैं पूछा है आपसे। मैला आंचल, गोदान, झूठा सच, त्याग पत्र। तो उनचास का सही आंसर है मैला आंचल। मैला आंचल आपका राइट आंसर है, बिल्कुल सही, विकल्प नंबर एक आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है देखिए, मित्र संवाद पत्र साहित्य किनके बीच लिखे गए पत्र का संग्रह है? तो किनके बीच लिखे गए पत्र का संग्रह है ये आपके लिए बताना है। तो क्वेश्चन नंबर पचास का सही आंसर होगा आपका विकल्प नंबर सी, यानी कि रामविलास शर्मा, केदारनाथ अग्रवाल। तो मित्र संवाद पत्र साहित्य किनके बीच लिखे गए पत्र का संग्रह है? तो रामविलास शर्मा और केदारनाथ अग्रवाल। तो इस प्रकार अपने यहाँ पर महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे। तो क्या लगा ये वीडियो कमेंट में आपके लिए बताना है। यहाँ पर अपने जो है पचास क्वेश्चन कंप्लीट हुए। इसी प्रकार अपने बहुत सारे क्वेश्चन आने वाले हैं, तो वीडियो को सभी लोग लाइक कर लें और जो चैनल पर पहली बार आए हैं तो वह चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक पहुंचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।